Hello friends, welcome wireless IQ classes में। दोस्तों, जैसे आपको थंबनेल से पता हो गया होगा, ये आपको एसएससी जीडी जो आपका 2019 में एग्ज़ाम हुआ था, उसी के मैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आज से सॉल्व करा रहा हूँ। आज मैं आपको जीएस करा रहा हूँ। मैं आपको <clears throat> सारी जीएस और सारे मैथ के क्वेश्चन और सारी रीजनिंग और हिंदी सारे जो जो भी क्वेश्चन आए थे ए टू जेड मैं आपको सारे कराऊंगा। ये आपके चौवन शिफ्ट में एग्ज़ाम हुए थे दोस्तों, तो मैं आपको चौवन शिफ्ट के सारे क्वेश्चन कराऊंगा। तो प्लीज़ दोस्तों, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल से आप जुड़ जाइएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए तो आपको आगे आपको हर नोटिफिकेशन आपको तुरंत तुरंत मिलती चली जाए। तो ठीक है दोस्तों, फिर आपको आज से स्टार्ट करते हैं। आज से आप हमारे साथ लग जाइए बिल्कुल। मैं आपको रोज़ डेली एक हिंदी और एक जीएस का वीडियो प्रोवाइड करता जाऊंगा और धीरे धीरे मैथ का भी स्टार्ट कर दूंगा। तो ठीक है, अगर आपका जैसा रिस्पॉन्स रहेगा मैं वैसा ही करता जाऊंगा। अगर आप इससे ज़्यादा शेयर करेंगे तो मैं आपको जल्दी जल्दी स्टार्ट कर दूंगा। ओके, फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है जो आपका, मैं आपको बता दूं, ये आपकी 11 फरवरी 2020 का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम है। तो आपको जिसका एग्ज़ाम हुआ होगा तो आप वो जाके, सॉरी 2019 का है, तो आप जिसका एग्ज़ाम हुआ होगा वो आप लोग देख सकते हैं, आपके रियल क्वेश्चन है सारे। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? वो आपकी है फीमर। बहुत ईजी क्वेश्चन था, आपको पता होगा। टीबिया ये कहाँ पाई जाती है? ये आपकी पैर में पाई जाती है। तो पूछता है कभी कभी टीबिया हड्डी कहाँ पाई जाती है, तो वो पैर में पाई जाती है। पूछता है सबसे छोटी हड्डी वो कौन सी है? स्टेपिज। स्टेपिज कहाँ पाई जाती है? पूछता है सबसे छोटी हड्डी, छोटी, मैं आपको सब एक क्वेश्चन से बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ा दूंगा। छोटी कौन सी है? स्टेपिज। ये आपकी कहाँ पाई जाती है? स्टेपिज शॉर्टकट लिख रहा हूँ, आप लोग अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। ये आपकी कान में पाई जाती है। पूछता है कि कान में कितनी हड्डी पाई जाती हैं? कान में आपकी तीन हड्डी पाई जाती हैं, वो याद रखिएगा आप। तो लेकिन वो ज़्यादा मेन नहीं, लेकिन आपसे केवल ये पूछता है कि सबसे छोटी हड्डी कौन सी है और कहाँ पाई जाती है, तो वो कौन सी है? कान, सॉरी स्टेपिज, और वो कान में पाई जाती है। चलिए फिर स्टार्ट। अगला है, नॉमिनल जीडीपी के आधार पर भारत 2018 में विश्व की कौन सी नंबर की अर्थव्यवस्था है? तो ये आपकी कौन सी है? सातवीं अर्थव्यवस्था। 2018 से पूछा है, तो 2018 में आपकी कौन सी अर्थव्यवस्था थी भारत? सातवीं नंबर की। अगला है, सोवियत संघ किस वर्ष टूटा था? मतलब सोवियत संघ जो यूएसए था वो आपका उन्नीस सौ इक्यानवे में टूटा था सोवियत संघ। ये भी अच्छा क्वेश्चन था, थोड़ा डिफिकल्ट इसका लेवल था। फिर अगला क्वेश्चन है, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में कहाँ से निकलती है? पहला क्वेश्चन पूछता है नर्मदा नदी किस स्टेट से निकलती है, वो आपका है मध्य प्रदेश। और पूछता है कौन सी पहाड़ियों से निकलती है, तो ये आपकी कौन सी पहाड़ी से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ी। ये भी पूछता है अमरकंटक की पहाड़ी कहाँ पर है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए मध्य प्रदेश में है। तो कुछ को कुछ कोई कोई भी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। ऑप्शन उठाते हैं अरावली की पहाड़ी, ये आपकी कहाँ पाई जाती है? दरअसल ये आपकी राजस्थान में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। ये सबसे पुरानी है। क्या है? सबसे पुरानी। पूछता है भारत की सबसे पुरानी पहाड़ी कौन सी है, तो वो आपकी कौन सी है? अरावली की पहाड़ियाँ। और पूछता है इसकी सबसे उच्चतम बिंदु कौन सा है, वो कौन सा है? गुरु शिखर। गुरु शिखर, ये आप सब लोग कॉपी में नोट कर लीजिएगा। गुरु शिखर इसकी सबसे उच्चतम बिंदु है। अगला क्वेश्चन है, बेस्टेल जेल पर जनता के हमले कौन सी घटना को जन्म दिया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बेस्टेल जेल पर जनता के हमले कौन सी घटना को जन्म दिया? ये आपकी है फ्रांस की क्रांति। कौन सी क्रांति है? बेस्टेल जेल। तो आपको याद रखिएगा, बेस्टेल जेल पर जनता कौन सी जानती है? वो फ्रांस की क्रांति है। पत्तियों में मौजूद हरा रंग किसके कारण होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इजी भी है, पता होगा आपको। क्लोरोफिल के कारण पत्तियों में आपका हरा रंग होता है। आपसे बहुत बार पूछता है जाइलम। जाइलम का कार्य क्या होता है? जो पौधों में जल पहुंचाता है आपके जड़ों द्वारा, और ये किसके माध्यम से पहुंचाता है पानी? ये आपका जाइलम के द्वारा। जल से आप जाइलम याद कर सकते हैं। फ्लोएम में क्या होता है? ये आपके इसमें फूड पहुंचाता है, जो खाद्य पदार्थ होते हैं। फ्लोएम का काम क्या होता है? खाद्य पदार्थ, और जाइलम का क्या होता है? जल पहुंचाना। आपको याद रखना है। अगला है, भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक स्रोत क्या है? वो आपका क्या है? कृषि। बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। प्राथमिक अवस्था कौन में आती है? आपकी कृषि में। फिर आपका दूसरी पूछता है सेकंड अर्थव्यवस्था, ये आपके इंडस्ट्रीज, जितने भी इंडस्ट्रीज हैं वो आपकी सेकंड अर्थव्यवस्था में आती है। जैसे बोकारो है, ये सब जो स्टील प्लांट खुले थे ये आपकी सेकंड में आती है अर्थव्यवस्था में। और पूछता है थर्ड में, तो थर्ड में आप वो याद रखिएगा जो आपको सेवा प्रदान करती हैं। क्या प्रदान करती हैं? सेवा। तो इसमें सेवा आप तुरंत बता दोगे, जैसे रेलवे आपको सेवा देती है, बैंक आपको सेवा देती है, जैसे बैंकिंग है, ये आपकी कौन सी है? थर्ड व्यवस्था। तो भारत में ये अर्थव्यवस्था में तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक, द्वितीय और थर्ड। मैंने आपको तीनों बता दिए हैं, क्लियर हो गया होगा आपको। अगला है भारत, भारत में एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र कौन सा है? वो कौन सा है आपका? उड़ीसा झारखंड क्षेत्र में सबसे ज़्यादा लोहा पाया जाता है। अगला है किसको Asia of light of Asia, मतलब एशिया की ज्योति किसे कहते हैं? वो आपके कौन है? Mahatma Buddha. Most important question है लाइट ऑफ एशिया। बहुत लोग गांधी जी टिक कर देंगे, लेकिन लाइट ऑफ एशिया किसे कहते हैं? गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? बढ़िया क्वेश्चन ये भी है। पहला उपदेश ये आपका कहाँ दिया था? सारनाथ।
सारनाथ में। ठीक है दोस्तों, ये आप बिल्कुल याद रखिएगा, अपना पहला उद्देश्य कहाँ दिया था? सारनाथ। और इनको निवारण कहाँ मिला था? ये इनको कुशीनगर में इनको निवारण प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु की प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी है? भारतनाट्यम। इजी क्वेश्चन है, आपको सबको पता होगा भारतनाट्यम कहाँ की है? तमिलनाडु की। कुचिपुड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिएगा। आंध्र प्रदेश। कथक, कथक उत्तर प्रदेश यूपी का। और मोहिनीअट्टम कहाँ का है? ये आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में आंसर इसका बताइएगा। अगर आप कमेंट करेंगे तो आपको सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे दोस्तों। एक बार आपको ना आए तो वो गूगल सर्च जरूर करिएगा, और जो जितना आप जो कमेंट में करोगे वो आपको ज़रूर याद हो जाएगा, ये तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो आप मैंने तीन बता दिए हैं, चौथा आप लोग हमको बताइएगा। अगला है, भारत देश का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? वो आपका कौन सा है? गोवा। सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। सबसे बड़ा पूछे तो राजस्थान, सबसे बड़ा पूछे तो राजस्थान। और पूछता है सबसे जनसंख्या के मामले में, पॉपुलेशन के मामले में, मैं शॉर्टकट लिख रहा हूँ, आप लोग कॉपी में लिख लीजिएगा। पॉपुलेशन के मामले में आपका यूपी है, और पॉपुलेशन के मामले में सबसे कम, ये क्या है ऊपर सबसे ज़्यादा, और पॉपुलेशन के मामले में सबसे कम कौन सा है? सिक्किम। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, हमेशा पूछता है सिक्किम। सिक्किम वैसे ऑप्शन में दिया था सिक्किम। पॉपुलेशन सबसे कम कहाँ की है? सिक्किम में। सबसे बड़ा केंद्र शासित पूछे तो अब आपका सबसे बड़ा केंद्र शासित हो गया लद्दाख। कौन सा? लद्दाख। तो ये आपका ये सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश अब हो गया है। और सबसे ज़्यादा साक्षरता दर कहाँ की है? मैं आपको बता दूं, सबसे ज़्यादा साक्षरता दर है केरल। और सबसे कम कहाँ की है? ये सबसे ज़्यादा है। और सबसे कम कहाँ की है? बिहार। जनसंख्या से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। जैसे अगला पूछता है कि लिंगानुपात, लिंगानुपात, तो लिंगानुपात सबसे ज़्यादा किस राज्य का है? केरल का। केवल एक ही मात्र ऐसा राज्य है जो एक हज़ार पुरुष पे एक हज़ार से ऊपर महिलाएं हैं, वो कौन सा है? केरल। और सबसे कम कौन सा है? वो आपका है हरियाणा। हरियाणा में सबसे कम लिंगानुपात है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन सी हैं? वो आपकी कौन है? पीवी सिंधु। मात्र इन्होंने दोस्तों सिल्वर मेडल जीता था, सिल्वर मेडल। और ये कौन से, और ये पहली पहली महिला भारतीय बन गई हैं पीवी सिंधु।
सिल्वर का एटॉमिक नंबर कितना होता है? फोर्टी सेवन, ये हमेशा पूछा जाता है। और अगला पूछता है आपका गोल्ड, गोल्ड, गोल्ड भी आपसे बहुत बार पूछता है। पारा भी बहुत बार पूछता है आपसे, एच जी। तो आप लोग दोस्तों इसको सर्च करिएगा और कमेंट में मुझको बताइएगा। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा स्थल 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी? वो आपकी कौन सी हुई थी? नागपुर में। 1920 में दोस्तों नागपुर में हुआ था। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अट्ठारह सौ पचासी, मुंबई के ग्वालिया टैंक मुंबई मैदान में। कहाँ हुई थी? मुंबई। किसने किया था? W C Banerjee, W C Banerjee. स्थापना किसने की थी? W C Banerjee. और पहले अध्यक्ष पूछे, प्रथम अध्यक्ष A O Hume. Most important है, आप इसको याद रखिएगा। पूछता है आपका गांधी जी ने एकमात्र अधिवेशन में भाग लिया था, वो कौन सा है? 1924 का बेलगांव, बेलगांव अधिवेशन। बेलगांव कहाँ पर है? कर्नाटका में। ये भी आपसे बहुत बार पूछता है, बेलगांव ये आपका कहाँ पर है? कर्नाटक में। याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। गांधी जी ने एकमात्र अधिवेशन की अध्यक्षता की, कौन से है? बेलगांव, कर्नाटक में। दोस्तों एक और पूछता है कि पहली भारतीय महिला जो राष्ट्रीय कांग्रेस में वो अध्यक्ष बनी थी वो कौन है? सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू ये कब बनी थी? 1925 के अधिवेशन में। ये कहाँ हुआ था? कानपुर। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट कानपुर। एक पूछता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दो विभाजन नरम गरम और दरम, नरम दल और गरम दल में कब हुआ था? 1907 के सूरत अधिवेशन में। 1907 के सूरत अधिवेशन में नरम दल और गरम दल अलग-अलग हो गए थे। ठीक, 1920 वाला नागपुर। अगला है, श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ? तो आपका इसको राइट आंसर है 2009। श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ? 2009। श्रीलंका की राजधानी क्या है? श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो महेंद्रा, इसके जो पीएम है, सॉरी पीएम वो हैं महिंदा राजपक्षे, महिंदा राजपक्षे। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो गोतबया राजपक्षे, ये दोनों भाई भाई हैं, गोतबया राजपक्षे, याद रखिएगा।
अगला है जिन जेनिक्स एक प्रसिद्ध कौन थे? ये आपके एक चिंतक थे, जिन जेनिक्स। अगला है लावणी किस राज्य का एक लोक नृत्य है? लावणी आपका कहाँ का है? ये आपका महाराष्ट्र का है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, एसएससी बहुत बार रिपीट करती है क्वेश्चन। दोस्तों बिहार की मधुबनी पेंटिंग, एक पूछता है मधुबनी पेंटिंग, मधुबनी पेंटिंग ये आपका पूछता है गुजरात में। एक दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है माधवपुर मेला, एसएससी रेलवे बहुत बार रिपीट करी इसे, इस बार एनटीपीसी में भी। तो माधवपुर मेला ये आपका कहाँ लगता है? गुजरात में। मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेला है। पुष्कर, जो पुष्कर जो सबसे बड़ा ऊँट का मेला लगता है वो राजस्थान में ही लगता है, पुष्कर मेला इसको बोलते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों एक अब्बूबाची मेला, क्या कौन सा है? अब्बूबाची मेला, अब्बूबाची मेला ये आपका कहाँ पर है? ये आपका असम में, असम राज्य में होता है। ये कहाँ पे लगता है? जो कामाख्या मंदिर है आपका, कामाख्या मंदिर, ये दोस्तों उसी के अंदर लगता है अब्बूबाची मेला। और ये कहाँ पर है? असम राज्य में। बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है फिर एक कौन सा पक्षी है जो शांति का प्रतीक है? आपको सबको पता होगा वो कौन सा पक्षी है, कबूतर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है निम्नलिखित में कौन अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है? जो आपकी अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है, जैसे अंतःस्रावी मतलब जो शरीर के अंदर होती है, तो जैसे ऑप्शन है एड्रिनल, ये आपके शरीर के अंदर होती है, थाइमस ग्लैंड ये भी अंदर होती है, पीनियल ग्लैंड भी अंदर, लार ग्रंथि आपकी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं, ये आपकी बाह्य स्रावी ग्रंथि है, याद रखिएगा दोस्तों। और पूछता है शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? वो है त्वचा, शरीर का सबसे बड़ा अंग। बहुत सारे क्वेश्चन बनता है, अंग पूछे तो त्वचा, याद रखिएगा। आप यकृत मत लगाइएगा, यकृत नहीं है, सबसे बड़ा अंग पूछता है तो आप कौन सी है आपकी त्वचा। डीएनए का पूर्ण रूप क्या है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। डैडी नाजायज औलाद मत याद रखिएगा, वो केवल पिक्चर में ही बोलता है, बहुत लोग कहते हैं डैडी नाजायज औलाद, वो नहीं है। डीएनए का पूर्ण रूप क्या होता है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। अगला है आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक पीट्रा ड्यूटूरा निम्नलिखित में किस स्मारक में पाई जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ताजमहल। आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक पिएट्रा ड्यूटूरा ये किस स्मारक में पाई जाती है? कौन से स्मारक में पाई जाती है? ताजमहल में।
इंडिया गेट कहाँ पे है? नई दिल्ली में। चार मीनार कहाँ है? हैदराबाद में। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? ये आपकी है मुंबई में। गेटवे ऑफ इंडिया के वास्तुकार पूछता है जॉर्ज विटेंट। जॉर्ज विटेंट बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, जॉर्ज विटेंट। और इंडिया गेट शायद मुझे हिसाब से एडवन लुटियस, आप एक बार गौर और करिएगा, इसको देख लीजिएगा, एडवन लुटियस, इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा, लेकिन ये कंफर्म है जॉर्ज विटेट। चार मीनार हैदराबाद में है, इंडिया गेट एडवन लुटियस ने इसकी डिजाइन किया था और gateway of India George Wittet. अगला है नमक का रासायनिक नाम sodium chloride N A C L. N A क्या होता है? सोडियम, सी एल होता है क्लोराइड। एन ए का एटॉमिक नंबर ग्यारह, क्लोरीन का सत्रह, ये भी पूछ लेता है। अगला है जीएसटी का पूर्ण रूप, goods and service tax. GST कब लागू हुई थी? एक जुलाई दो हज़ार सत्रह। आपके यूपी पुलिस में पूछा हुआ क्वेश्चन है, अभी जेल वार्डन में हुआ था, उसमें पूछा था जीएसटी का दोहरा मॉडल किस देश से भारत ने लिया है? जीएसटी का दोहरा मॉडल भारत ने कनाडा राज देश से लिया है। कनाडा की राजधानी ओटोवा, कनाडा की राजधानी ओटोवा। <clears throat> और जीएसटी सबसे पहले फ्रांस में लागू की गई थी, ये भी आपसे पूछ लेता है। अगला है इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला आरती शाह। बहुत बार रिपीट करता है क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन सी है? आरती शाह। पुस्तक इंडिया 2020 किसके द्वारा लिखी गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ए पी जे अब्दुल कलाम। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुस्तक India 2020, a a century is not enough, क्या क्वेश्चन था? A century is not enough. पूछता है किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो सौरभ गांगुली। सौरभ गांगुली, याद रखिएगा, a century is not enough लिख लीजिएगा, a century is not enough Sourav Ganguly. The test of my life, क्या बोला मैंने? The test of my life, the test of my life, shortcut लिख रहा हूँ, युवराज सिंह। हरियाणा हरिकेन किसे कहते हैं? हरियाणा हरिकेन, हरियाणा हरिकेन आपको कपिल देव को कहते हैं, ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। मास्टर ब्लास्टर वो तो पता होगा आपको, सचिन तेंदुलकर।
अंतिम क्वेश्चन है आज का, भारतीय जनतंत्र के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों पहला ही क्वेश्चन बहुत इजी है, ये भी लोगों को अपने प्रतिनिधित्व को चुनने का अनुमति देता है, तो यही बात बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, वित्तीय आपातकाल में किस वित्तीय आपातकाल किससे लोगों को देश पर कब्जा करने का अधिकार देता है? ये गलत है बिल्कुल। सेना को देश पर शासन करने का अनुमति, ये भी बिल्कुल गलत है, सेना देश को शासन नहीं देती है। लोगों को तीर्थ कर दी बोलना है कि तीर्थ कर भी दिया जाता है, तो ये भी आपका गलत है, तीर्थ कर नहीं दिया जाता है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर दोस्तों प्लीज़ इससे बहुत मेहनत लगी है, तो आप लोग प्लीज़ इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग, अगर आपको जैसा रिस्पॉन्स होगा मैं आपको वैसे वैसे जल्दी जल्दी वीडियो सारे पूरे चौवन शिफ्ट हैं वो मैं सारे आपको सॉल्व कराता जाऊँगा, मैथ भी स्टार्ट कर दूँगा। तो प्लीज़ दोस्तों इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरा सपोर्ट कीजिएगा। ओके, फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. तो ठीक है, आज मैं आपको एक होमवर्क देते हुए जा रहा हूँ। पश्चिम बंगाल में अभी आपके चुनाव हुए थे, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में विधानसभा की कितनी सीट हैं? ये करंट का क्वेश्चन बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है। विधानसभा की सीट कितनी है और इतना बताइएगा हाल ही में अभी कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए थे। ओके, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.